जो हम लोग कर्तव्य करेंगे और इस कार्यकाल में जो हम लोगों का इतिहास बनेगा, वह आने वाले हज़ार वर्षों के लिए भारत के लिए सांस्कृतिक विरासत और भारत के समृद्धि के लिए सहायक सिद्ध होगा। इस प्रकार का सपना किस प्रधानमंत्री ने सदन में प्रस्तुत किया? वो तो बुनियाद लगता है लूट, अपहरण, हत्या, उनको तो बुनियादी काम लगता है। लोकतांत्रिक तरीकों से bihar की जनता जो आंदोलन करती है उसको तानाशाह के तह तरह कुचल करके हमारे कार्यकर्ता को मार देने का, हमारे bihar के अन्य जिलों में कार्यकर्ताओं को गोली मरवा देने का, यही उनका बुनियाद है। मणिपुर जो देश का अंग है, मणिपुर में मणिपुर के लोगों ने जो, जो आज़ादी के लड़ाई में अपनी कुर्बानियाँ दी हैं, मणिपुर का जो हमारा सांस्कृतिक विरासत है, वो तमाम उन चीज़ों को भुलाया नहीं जा सकता। और सारी जनता देख रही है कि आदरणीय गृह मंत्री अमित शाह जी ने जो सदन में अपना वक्तव्य दिया, उसमें कांग्रेस के कार्यकाल से लेकर आज तक किस प्रकार देश की सेना ही अपने देश के जनता को हेलीकॉप्टर से रौंदने का काम करती है।
नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ धीरज सिंह। कल लोकसभा में प्रधानमंत्री मोदी की ओर से अविश्वास प्रस्ताव पर जवाब दिया गया। कांग्रेस समेत कई दल उनके निशाने पर रहे। हमारे साथ है BJP MLA Mithilesh Kumar ji. Sir, पहले तो कल प्रधानमंत्री का जो संबोधन हुआ, क्या लगता है कि संतुष्ट हैं आप उनके संबोधन से, जो उनका वक्तव्य था अविश्वास प्रस्ताव के जवाब में?
आज़ादी के बाद देश में जितने भी प्रधानमंत्री हुए, उसमें कोई ऐसा प्रधानमंत्री आप बता दीजिए जिसके प्लान में भारत को विकसित राष्ट्र के रूप में देखने का सपना हो और उस सपना के अनुरूप अपने कर्तव्य के प्रति जो समर्पण हो और जो योजना आगामी 25 वर्षों का, अभी जो आज़ादी का अमृतकाल है और फिर आज़ादी का जब सौवां वर्षगांठ भारत मना रहा होगा, उस समय देश को विकसित राष्ट्र के रूप में स्थापित करने का सपना और उसके अनुरूप कार्य करने का योजना और संपूर्ण देशवासियों के लिए ये संदेश कि आगामी 25 वर्ष हम लोगों के कर्तव्य का कार्यकाल हो और इस कार्यकाल में जो हम लोग कर्तव्य करेंगे और इस कार्यकाल में जो हम लोगों का इतिहास बनेगा, वह आने वाले हज़ार वर्षों के लिए भारत के लिए सांस्कृतिक विरासत और भारत के समृद्धि के लिए सहायक सिद्ध होगा। इस प्रकार का सपना किस प्रधानमंत्री ने सदन में प्रस्तुत किया? और फिर अपना कार्य का रिपोर्ट, जो कार्य हमने किया, जो हमने चुनाव में वादा किया और उसको धरातल पर उतारा, और उसको सिद्ध कर दिया और जनता, गरीब जनता के घर तक जनधन के पैसा को पहुंचाया, गरीब जनता के घर तक राशन को पहुंचाया, गरीब जनता के घर तक उज्ज्वला योजना में गैस को पहुंचाया, गरीब किसान के खाते तक किसान समृद्धि योजना का पैसा पहुंचाया, गरीब जनता के घर तक आयुष्मान कार्ड पहुंचवाया। इस प्रकार का संकल्प लेके और संकल्प से सिद्धि तक पहुंचने का जो परिश्रम रहा, इस प्रकार का आज तक आज़ादी के बाद सदन के अंदर किस प्रधानमंत्री ने अपने काम का रिपोर्ट अपने किए गए वादों के अनुरूप धरातल पर उतारने का दिया है कोई क्या?
जी, आप बता रहे हैं कि आज़ादी के बाद सबसे सशक्त प्रधानमंत्री हैं, लेकिन RJD की ओर से कहा जा रहा है कि कल जो लोकसभा में उनका वक्तव्य रहा वो पूरी तरह से बेबुनियाद था, अधकचरा भरा हुआ था, कुछ भी उसमें जो बात होनी चाहिए थी वो नहीं थी उसमें।
RJD के लोगों को गरीबों को घर तक राशन पहुंचना बेबुनियाद लगता है। RJD के लोगों को गरीबों के घर तक आयुष्मान कार्ड पहुंचना बेबुनियाद लगता हो। RJD के लोगों को किसानों के खाते तक किसान समृद्धि योजना का पैसा पहुंचना बेबुनियाद लगता हो। RJD के लोगों को देश के सांस्कृतिक विरासत का समृद्धि बेबुनियाद लगता हो। RJD के लोगों को भारत की जो अर्थव्यवस्था सुदृढ़ होती जा रही है वह बेबुनियाद लगता हो, तो उनको तो बुनियाद लगता है लूट, अपहरण, हत्या। उनको तो बुनियादी काम लगता है लोकतांत्रिक तरीकों से bihar की जनता जो आंदोलन करती है उसको तानाशाह के तह तरह कुचल करके हमारे कार्यकर्ता को मार देने का, हमारे bihar के अन्य जिलों में कार्यकर्ताओं को गोली मरवा देने का, यही उनका बुनियाद है। उसका उनका तो बुनियाद ही इस पर खड़ा हुआ है। लेकिन हम लोग जो भाजपा के लोग हैं, हम लोग तो तेरा वैभव अमर रहे माँ, हम दिन चार रहे न रहें, इन्हीं संकल्पों के साथ हमारे गुरुजी और जनसंघ के ज़माने से आज तक, अटल जी के ज़माने से लेकर आज तक सभी भाजपा के कार्यकर्ता के दिमाग में चौबीसों घंटा चलता रहता है कि भारत को परम वैभव पर स्थापित करना है और भारत माँ के समृद्धि को, भारत माँ के अक्षुण्णता को कायम रखते हुए सदैव प्रगति के पथ पर चलते हुए और दीनदयाल उपाध्याय जी का जो सिद्धांत था, उस सिद्धांत के तहत समाज के अंतिम पायदान पर बैठे लोगों तक सरकार के व्यवस्थाओं के सुविधा का मुहैया कराना, इन संकल्पों के साथ भारतीय जनता पार्टी अनवरत बढ़ती जा रही है और ये भारत की जनता समझ चुकी है कि इस भारत माता को परम वैभव पर पहुँचाने के लिए एक तरफ विज्ञान का विकास, एक तरफ अपने सांस्कृतिक धरोहर का विकास और एक तरफ अर्थव्यवस्था का विकास, चहुमुखी विकास का सपना, चहुमुखी विकास का योजना एकमात्र भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता ही कर सकता है और वह कार्यकर्ता भारतीय जनता पार्टी का नरेंद्र मोदी के रूप में देश को मिला है, जो आने वाले 25 वर्षों का सपना देखकर प्लान करके और विकसित राष्ट्रों के सूची में शामिल कर और सदन से संपूर्ण देशवासियों के प्रति अपने प्रतिबद्धता को जाहिर करता है कि आने वाले पाँच वर्षों में भारत दुनिया की तीसरी अर्थव्यवस्था की जगह कायम करेगी।
जी। bihar सरकार में वरिष्ठ मंत्री हैं विजेंद्र चौधरी, विजय चौधरी, उनका कहना है कि जो लोगों की उम्मीदें थी, जो देश की जनता की ख्वाहिश थी, उसके मुताबिक प्रधानमंत्री का भाषण नहीं रहा। मणिपुर पे एक शब्द भी उन्होंने नहीं बोला।
मणिपुर पर तो एक दिन पहले केंद्रीय गृह मंत्री ने सारा डाटा दे दिया और उन्होंने, उनके पास होप है, उनके पास उम्मीद है और जो उम्मीद करते हैं उस उम्मीद पर खरा उतरते हैं। उन्होंने ये भी वक्तव्य दिया कि जल्द मणिपुर में शांति बहाल होगा और हम सभी मिलकर मणिपुर जो देश का अंग है, मणिपुर में मणिपुर के लोगों ने जो, जो आज़ादी के लड़ाई में अपनी कुर्बानियाँ दी हैं, मणिपुर का जो हमारा सांस्कृतिक विरासत है, वो तमाम उन चीज़ों को भुलाया नहीं जा सकता। और सारी जनता देख रही है कि आदरणीय गृह मंत्री अमित शाह जी ने जो सदन में अपना वक्तव्य दिया, उसमें कांग्रेस के कार्यकाल से लेकर आज तक किस प्रकार देश की सेना ही अपने देश के जनता को हेलीकॉप्टर से रौंदने का काम करती है। तो भारतीय जनता पार्टी के लोग अधिनायकवाद, अधिनायकत्व को स्वीकार नहीं करता है। वो समन्वय करके सभी अपने भाई हैं, सभी भारत माता के संतान हैं, सबों के साथ समन्वय करके शांति बहाल करने पर विश्वास करता है। लाठी मार के शांति भी कायम किए किए जाएं, इस पर भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता भरोसा नहीं करता है। इसलिए उन लोगों के पेट में दर्द है, वो लोग बेचैन हैं कि भारतीय जनता पार्टी किस प्रकार चहुमुखी विकास के साथ और देश के अंदर जो आंतरिक समस्या है उसका किस प्रकार समन्वय करके समाधान करता है। ये कुशलता उन लोगों में नहीं है, यह देखकर बेचैन है।
एक आखिरी सवाल है सर कि प्रधानमंत्री की ओर से कल कहा गया कि इंडिया गठबंधन जो बना है वो घमंडिया है। Lalan Singh इसके बाद कहते हैं कि वो बौखलाए हुए हैं, आगामी लोकसभा चुनाव में bihar की 40 में 40 सीट इंडिया और महागठबंधन जीतेगी।
ये तो 2013 से कह रहे हैं और प्रधानमंत्री जी ने तो स्पष्ट कर दिया कि हमने पाँच वर्ष का मौका दिया, फिर भी ये लोग सीखने को तैयार नहीं हैं। अब इससे ज़्यादा क्या बोला जा सकता है?
पाँच वर्ष का बार बार समय दिया जा रहा है, बार बार आप अविश्वास प्रस्ताव ला रहे हैं और देश की जनता आपके हर अविश्वास प्रस्ताव के बाद ज़्यादा सीटों से भाजपा को भेज रही है सदन में, तो ये तो आपको खुद आत्मचिंतन का विषय है।
चलिए, तो बहुत बहुत धन्यवाद। ये BJP MLA Mithilesh Kumar, Delhi से News4Nation के लिए मैं धीरज सिंह।